हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing really really well. CA inter के एग्जाम स्टार्ट होने ही वाले हैं और उन एग्जाम्स के लिए आप लोगों को चाहिए सही स्ट्रैटेजी, इसलिए इस वीडियो में मैं आप लोगों से शेयर करने वाला हूं ऐसे तेरह topics, those thirteen topics अगर आप उनको अच्छे से रिवाइज कर लें तो आप 90 प्लस मार्क्स का श्योरिटी लेकर अपने एग्जाम में जा सकते हैं। तो इस वीडियो को ध्यान से सुनिएगा। September 2024 के ऐसे कौन से तेरह topics हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं आप सभी के लिए। वीडियो अगर पसंद आए तो जरूर से लाइक कीजिएगा, iWision के चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि ऐसे आने वाली और वीडियोस आप लोगों तक पहुंच जाएं और मैक्सिमम दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। चलिए बेटा स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले प्रायोरिटी वन topics, मतलब जिनको आप छोड़ना अफोर्ड कर ही नहीं सकते। पांच ऐसे topics हैं: amalgamation, consolidation, schedule three, internal reconstruction and buyback. Sir ये पांच ऐसे topics हैं जो 50 मार्क्स का कवरेज आपको आपके एग्जाम में देंगे। जी हां बेटा, ध्यान से सुन लीजिए, अमेलगमेशन कंसोलिडेशन का क्वेश्चन पक्का आने वाला है चौदह चौदह मार्क्स का, और शेड्यूल थ्री और इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन में से कोई एक आपको टॉपिक देखने को मिल सकता है 14 मार्क्स के लिए, और बायबैक के क्वेश्चंस आपको मोस्ट लाइकली देखने को मिलेंगे बेटा एमसीक्यू फॉर्मेट में, जहां पर आपके जो इनिशियल केस बेस्ड एमसीक्यूज हैं वहां पर बायबैक का क्वेश्चन 8 मार्क्स का आपको देखने को मिल सकता है। तो अगर आप ये पांच topics अच्छे से कर लेते हैं तो ये आपको 50 मार्क्स का कवरेज देता है। इन पांच topics को करने के बाद अब चलते हैं अपनी प्रायोरिटी टू लिस्ट पे। सर ऐसे कौन से topics हैं जो इनके बाद हमें करने हैं? अगले पांच topics बेटा आपके लिए होने चाहिए cash flow statement, investment account, A S sixteen यानी बोरोइंग कॉस्ट वाला chapter, branch accounting and A S two यानी इन्वेंट्रीज वाला टॉपिक। सर ये पांच topics अगर आप फर्दर अपने पास कर लेते हैं तो इसके अंदर आपको और 34 मार्क्स का कवरेज मिलता है। सर ये वो topics हैं जहां से आपको पक्का पक्का क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेगा ही मिलेगा। इन topics को छोड़ने की गलती मत करिए। ये topics या तो प्रैक्टिकल क्वेश्चन, सब्जेक्टिव क्वेश्चन में आ जाएंगे, या फिर ये जो topics हैं आपके पास केस बेस्ड सिनेरियोज के अंदर इंस्टीट्यूट आपसे जरूर पूछेंगे। तो सर ये प्रायोरिटी वन प्रायोरिटी टू लिस्ट जो है इसको तो आप बिल्कुल भी अपने पास एक भी टॉपिक को छोड़ना अफोर्ड नहीं कर सकते। सर जब ये P वन P टू हो जाएगा तो then let's move on to the P three list, मतलब द प्रायोरिटी थ्री लिस्ट। वहां पर कौन कौन से topics हैं? वहां पर लीजेस, बेटा एक्सपेक्टेशन है इस बार आपको September 24 में लीजेस का चार मार्क्स का क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। और इनटेंजिबल एसेट्स, सर जी इनटेंजिबल एसेट्स भी अपने पास इंपॉर्टेंस गेन कर चुका है। और सर थ्योरेटिकल टॉपिक, देखिए वो चार मार्क्स का थ्योरी का चैप्टर तो हमने स्टार्टिंग से ही आपको बोला है अंडर द न्यू स्कीम, जो चैप्टर वन, चैप्टर टू, चैप्टर थ्री है, वहां से फोर मार्क्स का कवरेज तो आपके पास आने ही वाला है, which makes further thirteen marks का कवरेज आपके पास इन प्रायोरिटी थ्री लिस्ट में से। प्रायोरिटी टू में से कितना आपको बोला था बेटा?
34 मार्क्स का कवरेज आपको यहां से प्रायोरिटी 2 लिस्ट में से बोला था, तो 50 प्लस 34 84 मार्क्स और 13, मतलब मोटा मोटा हमने आपको 90 प्लस मार्क्स का कवरेज आपको बता दिया कि ये 13 टॉपिक्स हैं जिनको आप अच्छे से कर कर जाइए। इन 13 टॉपिक्स के अंदर आपके पास आपका 90 प्लस मार्क्स का पेपर जो है आपको वहां पर देखने को मिलेगा। अब सर बात ये उठती है कि ये 13 टॉपिक्स कर लें या बाकी भी करने की जरूरत है? बेटा 101% बाकी करने की जरूरत है। बेशक वो P4 लेवल पर हैं बाकी के जितने भी टॉपिक्स हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं इंस्टीट्यूट वहां से क्वेश्चन नहीं पूछेंगे। ये एक्सपेक्टेशन है, याद रखिएगा बेटा, ये एक्सपेक्टेशन है कि इन 13 टॉपिक्स में से पक्का पेपर आएगा ही आएगा। चलिए 90 प्लस मार्क्स का आ जाए, लेकिन बाकी टॉपिक्स में से भी आपके पास पेपर आपको देखने को मिल सकता है। कोई छोटा क्वेश्चन आ जाए या कोई बड़ा क्वेश्चन आ जाए, बट आ सकता है, तो छोड़ने की गलती तो बिल्कुल भी मत कीजिएगा। बात समझ में आ रही है September 24 वाले स्टूडेंट्स। और एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट मेरे प्यारे प्यारे बच्चों के लिए, जो बच्चे अपने पास CA inter advanced accounting के कंप्लीट कोर्स को डिटेल में समझना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, वो हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हैं। 100% हमारा जो फुल कोर्स को कवर करता हुआ अमेजिंग बैच है at a cost of only 5999, जिसमें आप लोगों को live recorded classes, unlimited views के साथ, hard copy of the books, RTP, MTP, PYQ class में कवर कराते हुए with hand written notes, with daily practice questions, with live doubt sessions, with private Telegram group for your doubt support, with test series जहां पर MCQ based, case based and subjective test and along with career mentoring, ये सारी की सारी चीजें मिल रही हैं only at a price of 5999। इस कोर्स का Enrolment link मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अगर आप जैन 25, मई 25 या September 25 के लिए एम कर रहे हैं, बेटा ये वाला कोर्स आपके लिए 100% वैलिड है। इस कोर्स में हमारा स्ट्रेटजी, हमारे पास हर एक टॉपिक का detailed coverage along with ICAI module का solution, PYQ, RTP, MTP सब कुछ इस कोर्स में आपको मिल जाएगा। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। अगर आप Enrol करना चाहें तो ये नंबर्स पर आप व्हाट्सएप कर कर भी सपोर्ट ले सकते हैं Enrolment का। I wish you all the very best. जो बच्चे भी September 24 के लिए attempt दे रहे हैं, अच्छे से अपना प्रिपरेशन करिए, ऊपर दिए हुए 13 टॉपिक्स को जरूर रिवाइज करिए, इस वीडियो को मैक्सिमम दोस्तों के साथ शेयर करिए। और जो बच्चे अपने पास जैन 25, मई 25 या September 25 के लिए एम कर रहे हैं, वो फटाफट से इस बैच को Enrol कर लीजिए। अपनी complete preparations along with printed book and full course and unlimited views हमारे साथ जरूर करिए। Thank you very very much. बेटा चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आगे आने वाली वीडियोस में MTP के एनालिसिस, आपके पास आपके list of most important questions, वो सब चीजें आपको iWision के चैनल पर हम प्रोवाइड करने वाले हैं for CA Inter Advanced Accounting. Thank you very very much. God bless you all. Take care.